प्रगती शील समाजबादी पार्टी के मुख्या शिफपाल सिंग्यादव ने अपने एक दिवस्तिय बल्य दोरा से वापस जाते वक्त महूं में एक निजी प्लाजा में उनके समर्थोकोने उनका जोड़दर स्वागत किया जिसके बाद शिफपाल सिंग्यादव बोले कि कोरोना वैक्सीन ना तो मोदी की है ना इभाजपा की देश की है और इसको देश के वग्यानकों ने बनाया पिली बीद में जंगल से निकल कर हाईवे पर बाग पहुच गया जिसके बाद वहां से गुजर रहे लोगों में हड़कम पमच गया रागीरों ने पुलिस को मामले की सूशना दी जिसके बाद पुलिस और वन विवाक्टी मौके पर पहुची है बाग को पकड़ने का प् बंद कर दिया सूशना पर पहुचे साधियों ने मुख्य बजार से लेकर थाना मार्क पर 30 एंबुलेंस खड़ी करके जाम लगा दिया लेलदपुर में गने कोरे के करण सड़क किनारे खड़ी बस में तेजरफतार बस ने पीचे से टकर मार दी हादसे के बाद बस का चालक मौके से फरार हो गया हादसे में दो दरजन से अधिक लोग गंबी रूप से गहायल हो गया है सूशना मिलता ही पुलिस मौके पर प्रताया और हॉस्पिटल में भरती करवाया है मुकदमा दर्च किया गया प्रतागबड में घर में 22 कबुतरों की संदिद्ग परिस्तितियों में मौत हो गई जिसके बाद इलाके में बर्ट फ्लू की धहशत फैल गई पीडित की शकायत पर वन विवाक की टीम और पशू में भरती करा दिया है दरसल तेज रफ्तार की कारण हाथसा हुआ है पुलिस ने मुकदमा दर्च कर लिया है गाड़ी मालिक से पूस्टाच की जारी है मेरेट में बदमाशों ने महिला प्रोफेसर से 40,000 की नगदी और सोने की जोलरी लेकर मौके से फरार हो गया है खास बात ये रही कि पुलिस चौकी के सामने ये वारदात हुई है जिसके बाद लोगों ने जम कर हंगामा किया पुलिस ने लोगों को शांत कराया बदमाशो की तलाश शुरू की बलिया में कोहरे का कहर जारी है तेज रफतार पिकप गाड़ी कोहरे के चलते अन्यंतरित होकर मंदिर में जोड़दा टक्कर मार दिये जिसके बाद इलाके में अफरा तफरी मच कई पुलिस ने गाहल चालक को अस्पताल में भरती करा दिया है कानपूर में फुलिस ने एक यूनीक बाइक चोर को ग्रफतार किया है फुलिस ने चोर के पास से 6 बाइक बलामत किया जांकरी के नुसार चोर इन चोरी की बाइकों को अपने मिलने वालों के पास बतौर गिरवी अ करता था उनardon से पैसा लेकर उस पैसे से जुआ खिलتा फिलाल यूपी फटापट में सिर्फ इतना ही बने रही है न्यूजवल इंडिया के साथ नमस्कार